नमस्कार, स्वागत है आपका swadesh vaani में। दिन भर की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूं श्रेयोशी मुखर्जी। आइए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी ने राजधानी patna में लगातार हो रहे हत्याओं पर nitishkumar को हर मोर्चा बताया विफल। वहीं बिहार में शराबबंदी कानून पर विपक्ष हुआ हमलावर। राजद विधायक भाई वीरेंद्र ने कहा, एनडीए सरकार में शराबबंदी के नाम पर मची हुई है लूट। वहीं पुलिस कस्टडी में वीर कुंवर सिंह के पोते की हत्या मामले में बिहार विधानसभा में महुआ विधायक मुकेश रोशन ने सदन के बाहर किया हंगामा। वहीं एआईएमआईएम के विधायक अख्तरुल ईमान को सदन से मार्शल के द्वारा निकाला गया। बताया जा रहा विधानसभा अध्यक्ष इनके रवैये से खफा होकर दिया आदेश। बरगट्टा थाना अंतर्गत बेड़ो खुर्द में बरगट्टा थाना पुलिस और वन विभाग के पदाधिकारियों के साथ मिलकर अवैध आरा मिल के विरुद्ध छापामारी किया गया। आपको बता दें कि बरगट्टा थाना प्रभारी विक्रम कुमार ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर बताया कि 28 मार्च को सुबह बरगट्टा थाना अंतर्गत बेड़ो खुर्द में वन विभाग के पदाधिकारियों के साथ मिलकर छापामारी किया गया, जिसमें ग्राम बेड़ो खुर्द निवासी महादेव राणा के द्वारा अवैध रूप से आरा मिल को संचालित करते हुए पाया गया। वहीं पदाधिकारियों के द्वारा आरा मिल पर पाए गए साल बोटा 12 पीस, शीशम बोटा 1 पीस, चीरन पटरा 10 पीस, पत्ती 2 पीस, आरा रूढ़ 1 पीस, चीरन कुनी 12 किलोग्राम लगभग, डीजल इंजन 1 पीस, आरा पत्ती 50 फीट को विधिवत जब्त कर कार्रवाई करने हेतु विभाग क्षेत्र कार्यालय बरही में ले जाया गया है।
अगर आप।
गया राज्य में पुलिस के अजीबोगरीब कारनामों के कारण हमेशा चर्चा में रहती है। ऐसे में एक ताज़ा मामला गया जिले के अतरी थाना से सामने आया है, जहां भ्रष्टाचार के खिलाफ खबर छापने पर पत्रकारों को महंगा पड़ गया। आपको बता दें कि थाना अध्यक्ष के द्वारा पत्रकारों को थाने के अंदर जाने पर रोक लगा दी गई है। इसके लिए बकायदा चौकीदार को ड्यूटी में लगा दी गई है। गौरतलब है कि अतरी थाना क्षेत्र में बालू का अवैध खनन जोरों पर है। थाना में सटे पैमान नदी के टीकर, सोया समेत अन्य बालू घाटों से दिन के उजाले में बालू का उठाव किया जाता है, जिसकी जानकारी मिलने पर स्थानीय पत्रकारों ने इस मामले को प्रकाशित किया। सिर्फ इतना ही नहीं, कांडों में फरार आरोपी के खुलेआम घूमने पर अतरी थाना इलाके में शराब निर्माण यथावत होने की खबर प्रकाशित होती रही है। बालू खनन की खबर प्रकाशित होने के बाद अतरी थाना अध्यक्ष प्रशांत कुमार आग बबूला हो गए और लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को थाने में एंट्री करने पर रोक लगा दी गई। पत्रकारों के द्वारा जब समाचार संकलन के लिए थाना परिसर में जाने का प्रयास किया गया। ड्यूटी पर तैनात चौकीदार ने यह कहते हुए उन्हें थाना में जाने से रोक दिया कि थानाध्यक्ष ने किसी भी पत्रकार को थाना में आने से मना किया है। अपने थाने में तैनात थानाध्यक्ष प्रशांत कुमार के कर्मचारियों के चर्चे शुरुआत से होते आ रही है। ड्यूटी में शुरुआती दौर में ही उनके द्वारा एक प्राइवेट व्यक्ति बिंदेश्वरी प्रसाद को रखा गया है। आपको बता दें कि स्थानीय लोगों के लिए ये एक आम चर्चा हो गई है। उक्त प्राइवेट व्यक्ति बिंदेश्वरी प्रसाद के द्वारा बालू खनन माफिया, शराब माफिया एवं अन्य माफियाओं के साथ मिलीभगत करके राशि की वसूली की जाती है। सारी जानकारी होने के बाद भी थानाध्यक्ष इस पर कोई कार्रवाई करने पर मुनासिब नहीं समझती।
खाना बनेलिए में
किनके आदेश पर रोक लगा है?
जैसे आपको कौन रोक लगाने के लिए बोले?
आपको कौन मना किया कि पत्रकार को अंदर नहीं आने दीजिएगा?
कोई आदमी के नहीं था, कोई रहे, कोई पत्रकार रहे, चाहे कोई मुखिया रहे, नहीं पार होना चाहिए।
किसके आदेश पर कौन रोक लगाया है?
आपको कौन रोकने बोला है सर? आप किसके आदेश पे रोक रहे हैं?
पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी ने patna में लगातार हो रहे हत्याओं पर यह बताया कि सरकार पूरी तरह फेल हो चुकी है। कानून व्यवस्था की स्थिति बिल्कुल खराब है। सरकार से कानून व्यवस्था नहीं संभाली जा रही है और हालत बिहार के खराब काफी हो चुके हैं।
हत्या, बैंक लूट, मर्डर दिन दहाड़े हो रहा है, पूरा बिहार में हो रहा है। सब कोई ऐसा जिला नहीं है कि नहीं हो रहा मर्डर।
कोई सुरक्षित नहीं है। राबड़ी देवी ने भारतीय जनता पार्टी के द्वारा राज्य में योगी मॉडल लागू किए जाने पर कहा कि कौन रोका है, योगी को बिहार का मुख्यमंत्री बना दिया जाए।
है ना, जोगी मत के रोक ले, कोई रोका है क्या बिहार के नेता? योगी के लिए कहीं बैठा दे बिहार में आया, बिहार के मुख्यमंत्री का वहाँ भेज दे यूपी में, और जोगी के लावे यहाँ कोई रोका है? अगर हिम्मत है तो ले आओ ना जोगी मॉडल ले तो क्या करेगा? nitishkumar करेगा।
और बिहार के मुख्यमंत्री nitishkumar को उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बना दिया जाए। शराबबंदी कानून में संशोधन पर उन्होंने कहा कि सरकार यही कर सकती है, सरकार से कुछ नहीं संभल रहा और आज लगातार शराब मिल रहा है। सरकार शराबबंदी कानून को पालन करने में व्यस्त है।
कभी नहीं होगा, करेंगे अपना मनमानी है, जब मन करेगा तब करेंगे। 6 साल हो गया तो 6 साल में क्या हुआ?
क्या हाल है आप क्या बिहार में क्या हाल है शराबबंदी का?
आ गया।
शराबबंदी कानून में संशोधन क्या होना चाहिए?
क्या होना चाहिए? कोई मतलब ही नहीं है।
आपको क्या लगता है क्या हाल है?
अच्छा, बंदी कहाँ है? शराब बंदी कहाँ है? सब जगह तो मिल रहा है, सब जगह तो मिल रहा है, बंद कहाँ है?
आपके हिसाब से होना क्या चाहिए मैडम?
लाते रहे।
आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? आपके हिसाब से क्या होना चाहिए?
सरकार सक्षम नहीं है, सरकार सक्षम रहती तो हम लोग हेल्प करते। सरकार सक्षम नहीं है, बंद नहीं कर रहा है, पुलिस को पूरा छूट दिया गया।
चलो ठीक है, thank you ma'am.
AIMIM के विधायक अख्तरुल ईमान को आज चलते सत्र के दौरान सदन से मार्शल के द्वारा उस वक्त बाहर कर दिया गया जब वो अपने क्षेत्र से जुड़े एक बांध का मामला उठा रहे थे। आपको बता दें कि विधानसभा अध्यक्ष ने इनके रवैये से खफा होकर उन्हें मार्शल के द्वारा सदन से बाहर करने का आदेश दिया और फिर उन्हें बाहर कर दिया गया। इधर इस कार्रवाई से खफा होकर अख्तरुल ईमान विधानसभा गेट के समीप धरना पर बैठ गए।
कट रही हैं। हमारे यहाँ दर्जनों नहीं बल्कि सैकड़ों बस्तियां कटकर नदी में विलीन हो गई हैं। लगभग 2000 से ज्यादा लोग विस्थापित हो गए हैं। इस वक्त भी बस्तियां हमारी कट रही हैं। उच्च स्तरीय टीम यहाँ से गई, उसने भी अनुशंसा की है, लेकिन हमारी योजनाएं स्वीकार नहीं की जा रही है और लगभग हजारों हेक्टेयर जमीन नदियों में विलीन हो गए, रेत हो गया। सरकारी सड़कें, सरकारी भवन, पुल पुलिया कटकर ध्वस्त हो गए हैं और वहां पर इस वक्त भी कटाव हो रहा है। तो आखिर मैं समझता हूं कि एक महीने के अंदर में बारिश शुरू होगी, हमारे यहाँ काम नहीं कराया जा रहा है, हम जनता को क्या जवाब देंगे? इसलिए हमने कहा कि कार्य स्थगन हम ला रहे हैं, हमारे कार्य स्थगन के माध्यम से आप विभाग को वो कीजिए, तो हमको मार्शल आउट करा दिया गया। यानी योजनाओं में भी सीमांचल की अनदेखी की जा रही है और सदन में भी सीमांचल की पीड़ा को सुनने के लिए कोई तैयार नहीं है। यही वजह है कि सदन का हम लोग अब हम करेंगे क्या?
अब क्या करेंगे आप?
हम अध्यक्ष से हम चाहेंगे, हम बैठेंगे यहाँ पर, धरना में बैठेंगे, धरना में बैठेंगे, हम धरना में बैठेंगे, हम धरना में बैठेंगे हम।
धरना पे बैठ।
हजारीबाग ट्रैफिक पुलिस द्वारा सड़क सुरक्षा के लिए लोगों को ट्रैफिक नियम का अनुपालन कर जागरूक करने के लिए बुधवार को डिस्ट्रिक्ट बोर्ड चौक में ट्रैफिक पुलिस द्वारा वाहन चेकिंग का विशेष अभियान चलाया गया। आपको बता दें कि इस दौरान वाहन चेकिंग कर ट्रैफिक रूल्स का उल्लंघन करते जो वाहन चालक पकड़े गए उन्हें पुलिस द्वारा मृदुभाषी बनकर माला पहनाया गया, साथ ही गुलाब का फूल भी दिया गया। इस बीच ट्रैफिक इंस्पेक्टर राम नारायण सिंह ने बताया कि यह अभियान लोगों को जागरूक करने के लिए किया जा रहा है ताकि वे ट्रैफिक नियम का पालन कर सुरक्षा का अनुपालन करें।
इधर ट्रैफिक पुलिस द्वारा लगातार ये चलाया जा रहा था, अभियान तो चलाया जा रहा था, लगातार फाइन लोगों का काटा जा रहा था, लेकिन कुछ अनोखा पहल किया गया है ताकि लोगों में ये जागरूकता आवे। और आज हम लोग सारे लोग मृदुभाषी बन करके पब्लिक को ये जताना चाहते हैं कि ये जो भी किया जा रहा है आपके लिए किया जा रहा है और कम से कम अपने सेफ्टी गियर्स को पहन करके चलें। अगर कुछ कहीं दुर्घटना घटती है तो सबसे पहले सर पे चोट लगती है और सर पे चोट लगने के बाद इलाज बहुत मुश्किल हो जाता है लोगों का।
बिहार विधानसभा में शराबबंदी संशोधन को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने कहा कि अचानक किसी भी चीज को हटाया नहीं जा सकता है, धीरे धीरे उसमें संशोधन होता है, उस पर विचार होता है, उसके बाद चेक किया जाता है। वैसे ही शराबबंदी के साथ हो रहा है।
मुख्यमंत्री किसी भी तरह से शराबबंदी पर जिद्दी नहीं है, वह लगातार संशोधन कर रहे हैं, लोगों की बात समझ रहे हैं। वहीं कांग्रेस नेता अजीत शर्मा ने कहा कि देश के किसी कोने में शराबबंदी नहीं है, सिर्फ गुजरात और बिहार में है। गुजरात में भी इतनी कड़ी कानून नहीं है। यह संशोधन सिर्फ आंख में धूल झोंकने के लिए हो रहा है। शराब माफियाओं को सहारा दिया जा रहा है।
आया है जिसमें बहुत सुधार आया है। हम समझते हैं कि इसको कुछ दिन चलेगा, इसमें फिर क्या विकृतियां आएगी उसके अलावा उसके पर सरकार सोचेगी। हम सिर्फ यही कहना है कि जो लोग कहते थे कि रिजिड हैं nitishkumar, रिजिड नहीं है, लोगों की बातों को समझने की कोशिश कर रहे हैं और उसमें सुधार करने का प्रयास कर रहे हैं। इसलिए जो शराब नीति के आधार पर आज जो विधेयक आया और पास हुआ है, हम समझते हैं जनहित में ठीक है।
ठीक है। आपने कई प्रस्ताव, आपने भी कहा था कि 1990 वाला लागू हो, उस तरह का।
हाँ, वो पहले उसका जवाब पहले ही दिया कि जब एक कोई मुकाम पर जाना है, जैसे मकान पर चढ़ना है तो एक सीढ़ी, दो सीढ़ी, चार सीढ़ी, 10 सीढ़ी पर जाते हैं तब मकान पर चढ़ते हैं, एकाएक एक छलांग में नहीं लगाते हैं। उसी प्रकार से ये बातें हुई है, वो भी कुछ समझ करके लाए हुए कानून, और वो कानून में कहीं ना कहीं दिक्कत हो रही थी, तो अब समझ में, सबसे बड़ी बात है कि पहले समझने को तैयार नहीं थे, अब वो समझ रहे हैं। जैसे जैसे इसमें दिक्कत आ रही है उसके अनुसार इसमें संशोधन लाने का प्रयास कर रहे हैं।
ये विनय बिहारी ने कहा है कि 2005 में जो nitishkumar थे अब वो ऐसे नहीं है, अब कमजोर हो गए हैं, कमजोर मुख्यमंत्री विनय बिहारी।
अब वो विनय कुमार की अपनी बात है, वो गीत भजन गाते रहे, वो ठीक रहेगा, इसमें उनको न करना चाहिए।
देखिए, संशोधन तो बहुत बार हो चुका है। ये शराबबंदी जब है, चूंकि पूरे देश में सिर्फ दो ही जगह है, गुजरात में और यहाँ। गुजरात में प्रिस्क्रिप्शन में मिलते हैं, पूरे विश्व में कहीं शराबबंदी नहीं है। तो चूंकि जो लोग शराब माफिया जो पैसा कमाने के लिए, जो बेरोजगारी है, वो लोग सब शराब ला के बेच रहे हैं। और जब तक प्रशासन के पदाधिकारी डीजीपी से लेके नीचे तक जब तक वो मिले रहेंगे शराब माफियाओं से, संशोधन से कोई फायदा नहीं है। संशोधन समझिए कि आंख में धूल झोंकने की बात है। हर बार संशोधन होता है, हम लोगों ने दिया है प्रस्ताव। अभी कहते हैं कि जो शराब पिएगा वो बोल देगा फल्ला आदमी ने शराब बेचा तो उस पर कार्रवाई होगी। अरे प्रूफ तो होना चाहिए कि वो शराब बेचा है, तब तो दुश्मनी के बदले कोई कहेगा वो उसी शराब लिए हैं जरा सा पी के। तो यह बिल्कुल कानून नहीं है और मैं मानता हूं कि संशोधन से कुछ नहीं होगा जब तक कि प्रशासन के पदाधिकारी डीजीपी से लेकर नीचे तक ईमानदारी से शराब माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई नहीं करेंगे।
संशोधन में कमी क्या दिखती है आपको अजीत जी? आप क्यों संशोधन का विरोध कर रहे हैं?
संशोधन में है कहा कि आप शराबबंदी के लिए बोल रहा है, कहा आप संशोधन में देख रहे हैं कि शराबबंदी लागू होगा? वो तो थोड़ा बहुत संशोधन करके हर बार कर रहे हैं। आखिर अगर शराबबंदी पहले था, संशोधन क्यों कर रहे हैं? करने के लिए अब जनता को आंख में धूल मत झोंकिए, आप प्रशासन के पदाधिकारियों पर कड़ेती करिए। माननीय मुख्यमंत्री जी, अगर आप डीजीपी से लेकर नीचे तक कड़ेती कीजिएगा तब ये शराब माफियाओं को पकड़िए, तब शराबबंदी बंद होगी।
बीते दिन बाबा वीर कुंवर सिंह के परपोते की हत्या पुलिस कस्टडी में हो गई है, जिसको लेकर आज बिहार विधानसभा में महुआ से विधायक मुकेश कुमार ने सदन के बाहर हंगामा किया।
वहीं उन्होंने तस्वीर भी साझा की जहां पर चोट के निशान थे। इसके बाद उन्होंने बयान देते हुए कहा कि बीते दिन पुलिस के कस्टडी में बाबा वीर कुंवर सिंह के परपोते की मारकर हत्या कर दी गई है। हमें इसकी उच्च स्तरीय जांच की मांग करते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि वीर कुंवर सिंह की क्या भूमिका रही है ये हमें बताने की ज़रूरत नहीं है, और ऐसे में अगर पुलिस की कस्टडी में ऐसी घटना घटित होती है तो मैं उसकी निंदा करता हूं और जांच की मांग करता हूं।
आज आप एक पोस्टर हाथ में लिए हुए हैं, क्या है पूरा मामला?
देखिए, बाबू वीर कुंवर सिंह के परपोता को पुलिस के हिरासत में मारपीट कर करके हत्या कर दिया गया। इसकी जांच की मांग हम लोग करते हैं। एसआईटी से जांच हो, निष्पक्ष जांच हो, इसकी हम लोग मांग करते हैं। बिहार सरकार का ये हाल है कि सुशासन बाबू के राज में ना तो मुख्यमंत्री सुरक्षित है, ना आम आवाम सुरक्षित है, और ना कोई महापुरुष का परिवार। जो महापुरुष बाबू वीर कुंवर सिंह का क्या योगदान रहा है ये आप लोग से बताने की ज़रूरत नहीं है। महापुरुष के पोते परपोते का हत्या कर दिया गया, पुलिस के द्वारा लाठी डंडों से मार पीट करके इनका हत्या कर दिया गया।
बिहार विधानसभा के अंदर उठाएंगे?
बिल्कुल, हम लोग सदन में ये मामला को उठाएंगे।
ठीक है।
आज बिहार विधानसभा में शराबबंदी कानून पर संशोधन और चर्चा होनी है, जिसको लेकर राजद विधायक और मुख्य प्रवक्ता भाई वीरेंद्र ने कहा कि सदन में क्या बातें होती है उसके बाद मैं इस पर बयान दूंगा। हालांकि बिहार में शराबबंदी कानून लागू ही हम भी कहते हैं, लेकिन जिस तरीके से बिहार में शराबबंदी कानून की धज्जियां उड़ रही है, कई बड़े नेता इसमें लिप्त हैं। जिस तरीके से शराबबंदी के नाम पर एनडीए सरकार लूटपाट कर रही है और इसके पदाधिकारी लूटपाट कर रहे हैं, वह नहीं होनी चाहिए। शराबबंदी है तो निश्चित रूप से नशा मुक्ति होनी चाहिए, यह हमारा सोच है। अब लोग यहाँ पे गांजा पी रहे हैं, उस पर भी रोक लगानी चाहिए। इस पर कई ऐसे बड़े लोग हैं जो गांजा पीते हैं, उनके आदी हो चुकी है, उस पर भी रोक लगानी। राजधानी patna में क्राइम अनकंट्रोल हो गया है। लगातार अपराधी आपराधिक घटनाओं को अंजाम देने में जुटे हुए हैं। ऐसे में एक ताज़ा मामला patna सिटी के चौक थाना क्षेत्र के मिर्चाई गली इलाके का है, जहां अपराधियों ने दिन दहाड़े ताबड़तोड़ गोली मारकर व्यापारी की हत्या कर दी है। आपको बता दें कि गोली लगने से व्यापारी के बेटे और कर्मचारी घायल हो गए हैं, जिनको इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं घटना से आक्रोशित लोगों ने दुकानों को बंद कर शव को सड़क पर रखकर पुलिस प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर रहे हैं।
वहीं घटना की सूचना मिलते ही कई थानों की पुलिस और सिटी एसपी समेत रैपिड एक्शन फोर्स मौके पर पहुंचकर स्थिति को कंट्रोल करने में जुटी हुई है।
अभी तो
अपराधी किससे आए थे?
अपराधी तो पैदल ही वहाँ पर जो बताया जा रहा है वो पैदल ही थे।
कितने की संख्या थी उनकी, क्या बताया?
वो बोल रहा है कि कोई बोल रहा है 2, कोई बोल रहा है कि 3 से 4 थे। तो वो लड़के थे, बोल रहे थे, आपस में बातचीत कर रहे थे। फिर मालिक बाद में निकले पीछे से, इनसे कहा सुनी हो गई, उसके बाद फिर उन्होंने गोली चला दी।
व्यवसायियों की मांग है कि थाना इंचार्ज पर कार्रवाई की जाए।
वो देखिए, हम लोग सीनियर तक वो बात पहुंचा दिए हैं। अगर जिसकी भी लापरवाही होगी, थानाध्यक्ष या जो भी पदाधिकारी इसमें होगा उसको बख्शा नहीं जाएगा। हमारी अंतिम जो है लक्ष्य यही है कि जनता की सुरक्षा हो किसी भी तरीके से। उसमें अगर कोई पदाधिकारी दोषी होगा तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी।
घायल की स्थिति क्या बताई जा रही है सर?
घायल अभी आउट ऑफ डेंजर बताया जा रहा है, अभी ठीक है, अभी कोई ऐसा इशू नहीं है। घायल उनका बच्चा है जिसको पेट में गोली लगी है। वहाँ पे एक और कर्मचारी था जो बता रहा जब गोली चली तो बगल में खड़ा था तो उसको छीलते हुए बगल से निकल गई थी, लेकिन उसको कोई दिक्कत नहीं है। वो प्राथमिक उपचार के बाद
लोग 3 लोगों को गोली लगी।
गोली में तो 2 ही लोग लगी, लेकिन दूसरी जो गोली लगते हुए तीसरे व्यक्ति को छीलते हुए निकल गई थी।
छपरा शहर में 2 दिन पहले ज्वेलर्स दुकान में लूट मामले को लेकर अपराधियों को गिरफ्तार करने के लिए मांग की जा रही है। शहर में दिन दहाड़े अपराधियों द्वारा घटना को अंजाम देने पर प्रशासन पर सवाल उठाए जा रहे हैं। छपरा जिले में लगातार स्वर्ण व्यवसायियों को निशाना बनाया जा रहा है और एक महीने में यह दूसरी घटना है। पहले मरोरा और फिर छपरा में दिन दहाड़े अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया है। पुलिस के लगातार सीसीटीवी कैमरे और गार्ड से पूछताछ के बाद अपराधियों तक पहुंचने के लिए कमर कसना पड़ रहा है। लेकिन अभी सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर अपराधियों को पुलिस कब तक गिरफ्तार कर पाती है।
बताई जा रही है, क्या मामला सामने आ रहा है?
इसमें अभी जो अभी हम लोगों को पता चला है, ये PN jewellers जो काशी बाज़ार में भगवान बाजार थाना अंतर्गत आता है, इसमें लगभग 2:15 बजे के आसपास बाइक सवार लुटेरे आए थे और उन लोगों ने लूटपाट की घटना को अंजाम दिया है। और इस दौरान जो शो केस में लगे होते हैं जो गहने, उनको उठा करके वो ले गए हैं। और इस घटनाक्रम को करने के बाद पुनः वो लोग तीनों बाइक पर चढ़ करके निकल गए हैं। बाकी चीज़ें हम लोग डिटेल्स इसका ले रहे हैं। अभी लूट की ये कितनी अमाउंट कितना है ये अभी असर्टेन नहीं हुआ है, ये मिलान कर लेंगे, उसके बाद पता चलेगा। और जो लुटेरे हैं उनके बारे में भी हम लोग अनुसंधान कर रहे हैं, इसके लिए विशेष टीम गठित कर रहे हैं अभी तुरंत ही, और हम लोग इस पर काम शुरू कर दिए हैं और मुझे पूर्ण विश्वास है कि हम लोग जल्दी ही इसका खुलासा करेंगे।
सर, कितनी संख्या में अपराधी थे और क्या पहना था उन लोगों ने अपने चेहरे पे?
देखिए, बहुत कुछ डिस्क्लोज करने का बहुत फ़ायदा नहीं है, हम लोग उस पर काम कर रहे हैं। हम आप लोगों से भी कहेंगे कि जो भी अगर फुटेज या कहीं से कुछ मिलता है तो हमें शेयर करें, रादर देन पब्लिक डोमेन में देने के बजाय, क्योंकि उससे अपराधी भाग जाते हैं और फिर पकड़ने में हमें दिक्कत होती है।
सीसीटीवी में सर कुछ अपराधी दिख रहे हैं, किस तरह का उनका हुलिया है, क्या उसमें दिख रहा है कुछ?
उस सब चीज़ को हम लोग देख रहे हैं और जो भी सीसीटीवी फुटेज इस पूरे शहर में लगा हुआ है, आने जाने वाले मार्ग में लगे हुए हैं, उन चीज़ों को भी देखा जा रहा है और टेक्निकल जो भी हम लोगों को सपोर्ट है उसका भी यूज़ कर रहे हैं। हम लोग एक पूरी संगठित टीम इसके लिए बना करके इस पर लगातार काम प्रारंभ कर दिए हैं और जल्दी ही इस पर हम लोग जो है आगे प्रगति।
2 करोड़ लूट की बात कही जा रही है सर, जैसा कि
लूट की अभी जो अमाउंट, जैसे मैंने शुरू में ही बताया कि अमाउंट अभी क्लियर नहीं है, ये मिलान कर लेंगे। नागेंद्र जी हैं जिनका ये दुकान है, ये साथ में ही आपके हैं, तो <clears throat> पता चल जाएगा कि कितने अमाउंट की है। हम लोग इसका जो भी चीज़ है हम लोग बरामदगी भी करेंगे इसमें और डिटेक्शन के पश्चात, और सभी लुटेरे पकड़े भी जाएंगे। इसके लिए हम लोग काम कर रहे हैं।
फायरिंग भी की गई क्या वो लुटेरों के द्वारा? गार्ड की बंदूक को छीन कर भी 2 टुकड़े कर दिया गया है।
ये जो बात सामने आया है उसमें एक गार्ड, यहाँ सिक्योरिटी गार्ड जो है, सशस्त्र गार्ड है, उनके पास दो नाली बंदूक है, तो उसको उठा करके वो लोग अंदर लेके आ गए थे और उनका बंदूक भी ले लिया था और फायरिंग भी एक राउंड उन्होंने किया है, लेकिन वो किसी को नुकसान नहीं किया है, बल्कि हो सकता है डराने के लिए, दहशत फैलाने के लिए किया हो, तो फायरिंग उसी से बंदूक से किया गया।
बंदूक भी तोड़ी गई है, दुनाली बंदूक को 2 टुकड़ों में।
बंदूक वहीं रखा हुआ है।
कोच बिहार से सटे बहादुरपुर टोला विद्युत आपूर्ति प्रशाखा कोच के छापेमारी दल द्वारा बहादुर थाना के कन्या विद्युत अभियंता सुमन पटेल और रमेश कुमार nitishkumar के द्वारा बिजली कनेक्शन अनाधिकृत मनमाने तरीके से टोका फंसाकर चला रहे गजेंद्र सिंह को 373 वाट विद्युत ऊर्जा की चोरी करने के दौरान 30,271 रुपए का फाइन किया। बीओ। वहीं आपको बता दें कि विनोद कुमार का भी अनाधिकार मनमाने तरीके से 473 वाट की चोरी करने के दौरान 38,567 रुपए का फाइन किया। वहीं दो घरों में छापेमारी फाइन किया गया। आपको बता दें कि फाइन कर कन्या विद्युत अभियंता सुमन पटेल के द्वारा कोच थाना में एफआईआर दर्ज करवाया गया है। जानकारी देते हुए कोच के कन्या विद्युत अभियंता सुमन पटेल ने बताया कि दो लोगों के खिलाफ कोच थाना में एफआईआर दर्ज कराया गया है। अगवा दिशोम अगवा राज्य में शिकारपाड़ा प्रखंड क्षेत्र में रामगढ़ एवं पत्थरकाटा गांव के लोग आज भी बुनियादी सुविधाओं से वंचित हैं। आज़ादी के 75 साल बाद भी उन्हें शुद्ध पेयजल के लिए तरसना पड़ रहा है। दोनों गांव के ग्रामीणों को नदी का दूषित पानी पीना पड़ रहा है। आपको बता दें कि रामगढ़ में बरसों से लोग नदी का गंदा पानी पीने में विवश हैं। रामगढ़ के ग्रामीणों ने बताया कि एक साल पहले ही एक जल मीनार लगाया गया था, लेकिन जल मीनार 2 महीने में ही खराब हो गया।
ग्रामीण 2 किलोमीटर दूर नदी का गंदा पानी पीने को विवश हो गए हैं। ऐसे में ग्रामीणों ने बताया कि गर्मी के दिनों में नदी सूख जाती है। गंदा पानी पीने के कारण आए दिन रामगढ़ के निवासी बीमार पड़ते हैं। वहीं पत्थरकाटा में भी पिछले काफी दिनों से जल मीनार खराब है, लेकिन इस ओर किसी का भी ध्यान नहीं जाता है। लोग नदी का गंदा पानी पीने के लिए विवश हैं। इस संबंध में प्रखंड विकास पदाधिकारियों ने कहा कि हमारे संज्ञान में है, जल स्तर काफी नीचे जा चुका है, जिस कारण चापाकल खराब हो जाता है, जिसका समाधान हमारे स्तर या पीएचडी स्तर से बात करके किया जाएगा। गौरतलब है कि एक तरफ केंद्र एवं राज्य सरकार पेयजल सुविधा मुहैया कराने के लिए अरबों खर्च कर रही है, वहीं दूसरी तरफ लोगों को शुद्ध पेयजल भी नसीब नहीं हो पा रहा है। चलाई जा रही योजनाएं धरातल पर नाकाम साबित हो रही है। विभाग के अभियंता बिना स्थल निरीक्षण किए कार्य आवंटन कर रहे हैं। कार्य में गुणवत्ता का भी ध्यान नहीं रखा जाता है। नमस्कार, मैं हूं श्रेयसी, स्वागत करती हूं आपका swadesh vaani में। रामगढ़ में राम सेना बैनर तले मंगला जुलूस का भव्य आयोजन किया गया, जिसमें रामगढ़ के विभिन्न क्षेत्रों से राम भक्त इस मंगला जुलूस में शोभा यात्रा पर पधारे। आपको बता दें कि सभी राम भक्तों में काफी उत्साह देखने को मिला। गाजे बाजे एवं डीजे के साथ नाचते झूमते हुए श्री राम के नारे लगाते हुए लोग दिखे। इसमें बूढ़े बच्चे भी इस कार्यक्रम में शामिल हुए। आपको बता दें, इस मंगला जुलूस में रामगढ़ के विभिन्न बजरंग बली के मंदिरों पर मंगला जुलूस का दर्शन कराने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। इस महामारी कोरोना काल को लेकर 2 साल से किसी भी राम मंदिर पर रामनवमी के उपलक्ष्य पर मंगला जुलूस शोभा यात्रा का आदेश नहीं मिला था। 2 साल के बाद सभी राम भक्तों के द्वारा अयोध्या में बन रहे राम मंदिर को लेकर भी उत्साह नजर आया। रामगढ़ में राम सेना बैनर तले मंगला जुलूस का भव्य आयोजन किया गया, जिसमें रामगढ़ के विभिन्न क्षेत्रों से राम भक्त इस मंगला जुलूस में शोभा यात्रा पर पधारे। आपको बता दें कि सभी राम भक्तों में काफी उत्साह देखने को मिला। गाजे बाजे एवं डीजे के साथ नाचते झूमते हुए श्री राम के नारे लगाते हुए लोग दिखे। इसमें बूढ़े बच्चे भी इस कार्यक्रम में शामिल हुए। आपको बता दें, इस मंगला जुलूस में रामगढ़ के विभिन्न बजरंग बली के मंदिरों पर मंगला जुलूस का दर्शन कराने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। इस महामारी कोरोना काल को लेकर 2 साल से किसी भी राम मंदिर पर रामनवमी के उपलक्ष्य पर मंगला जुलूस शोभा यात्रा का आदेश नहीं मिला था। 2 साल के बाद सभी राम भक्तों के द्वारा अयोध्या में बन रहे राम मंदिर को लेकर भी उत्साह नजर आया।